नाजिनाद आप आप देख रहे हैं नियूज़टीन, नियूज़टीन के सोचल मेडिया पेज पर आपको लेकर हादिर हुए हैं इदूलज़ा का मुबारक मौका और आप देख रहे हैं कि लोग इदगा से नमाद परके निकल लें, चारों तरफ खुश्यों का माहूल है, र सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि भुपाल की बात होती है, तो शेहर गदल है, तुम शायरी के अंदाब में आपके मुबारक बात लोग से चानना चाहेंगे, हर सिम्त से उठी है सदा एद मुबारक, हर आख में हर लब पे सजा एद मुबारक, भूलों ने अकीदत से है सर अपना चुकाया चिडियों ने चहक कर जो कहा एद मुबारक, आप सभी हजरात को एद की मुबारक बात पेश करता हूं, और दौा करता हूं कि ये एद हमारी जिन्दगियों में खुशियों और काम्याबियों का, और हमारे मुलक में और हमारे सूबे में अमन और अमान का करवाई की, क्या खास मांगा? इद की मुबारक बात सभी को बहुत खुशनमा महाले हैं आपको पुपाल में, आपको फिरुशे एद मुबार का, तेवारे एद का तेवारे, एद लज़ा का तेवारे, खुशियों थे भर पूरे, खुर्बानी का जजबा रखके ये तेवार मनाया जाता है, और यकीनन जब खुर्बानी का जजबा हो खुशी का जजबा हो तो तेवार में चारचान लग जाते हैं एद होके एदुलाजा हो जाती है और सभी लोगों को एदुलाजा की बहुत-बहुत मुबारक बाद पुर्बानीया करें खुश रहें और खुशियां मनाएं मना और खुछ्यों मनाने में दूसरी की ज़्या ज़बार का भी ख्यार लगनेगा ज़रूहर्णी ने देखा हो मनने तमाम लोगों ने एडवाज़री जारी की है कि अपने प्लुस़ी ओ को भी ख्यार लगए जी बिल्कुल सबसे पहले तो ईदुलहजा की तमाम एहल वतन को मुबारक बाद और जो आज ईदुलहजा का तेवार है इस दिन कुर्बानी जो की जाती है तो हमें आसपास के तमाम मिस्कीनों गरीबों को साथ खैल करते हुए साफ सफाई का बिल्कुल खैल लगे ताकि किसी परिसानी ना हो एक बार फिर से आप सब को ईदुलहजा की मुबारक बात है कल फिर किसी और टापिक के साथ आपकी ख़िमत में हाधिर होंगे तब तक लिए टीम के साथ मैंताब अलंगे दीजिए अजाज़त